जय हिंद everyone, very warm welcome to all of you. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Aakar IAS के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। लास्ट क्लास में हम लोगों ने स्पोर्ट current affair को बहुत ही शानदार जानदार ढंग से कवर कर लिया था और आज की क्लास में हमें स्पोर्ट्स अवार्ड को कवर करना है। इस स्पेशली स्पोर्ट्स अवार्ड में हमें National Sports Award कवर करना है, जिसमें बहुत सारे स्पोर्ट्स अवार्ड आते हैं। जैसे सबसे पहले हमें कवर करना है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। आफ्टर डैट हमें कवर करना है ध्यानचंद पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार को भी बहुत अच्छे से कवर करना है, द्रोणाचार्य पुरस्कार को कवर करना है, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार और अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। तो इतने सारे स्पोर्ट अवार्ड को कवर करना है। उसके बाद आईसीसी के कुछ प्लेयर ऑफ द ईयर हैं, उनको भी हमें कवर करना है। क्लियर होगी इतनी बातें? बट आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं, Aakar IAS के ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पर प्रीलिम्स और मेंस की क्लासेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी हैं। साथ ही साथ आपको हाइब्रिड मोड पर क्लास की भी सुविधा Aakar IAS के द्वारा उपलब्ध कराई जा रही है, जिसमें ऑफलाइन का जो पूरा का पूरा कोर्स है आपको लाइव ऑनलाइन माध्यम में उपलब्ध होगा Aakar IAS के एप्लीकेशन में। तो अगर आपने अभी तक Aakar IAS का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, तुरंत जाकर डाउनलोड करें। इसके अलावा MPPSC 2023 के लिए जो प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज है वो भी स्टार्ट हो चुकी है, online as well as offline. ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन पे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले National Sports Award के बारे में। National Sports Award में जै-, जैसा कि मैंने बता दिया है कि इतने सारे अवार्ड जो हैं National Sports Award की कैटेगरी में आते हैं। कौन-कौन से, एक बार फिर मेरे साथ बोल दीजिएगा। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड पहला, दूसरा आएगा ध्यानचंद अवार्ड। ध्यान रखिएगा ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड अलग है और ये ध्यानचंद अवार्ड अलग है, ठीक है, लाइफ टाइम जो अचीवमेंट के लिए दिया जाता है। फिर हमें कवर करना है अर्जुन अवार्ड और द्रोणाचार्य अवार्ड। ये चार इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं। उसके बाद ये जो दो अवार्ड है उतने इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन चूंकि ये National Sports Award में शामिल माने जाते हैं तो इनके बारे में भी कुछ एक आध दो फैक्ट हमें कवर करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना वक्त जाया किए हुए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के बारे में। बट आगे बढ़ने से पहले एक बात ध्यान समझिएगा, ये जितने भी स्पोर्ट अवार्ड हैं इन्हें अनाउंस किया जाता है जनरली 29 अगस्त को। कब घोषणा की जाती है इन अवार्ड की? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त। क्यों? क्योंकि आपको पता होना चाहिए 29 अगस्त को नेशनल स्पोर्ट डे, राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। अब आपके दिमाग में सवाल आएगा 29 अगस्त को ही स्पोर्ट डे क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 29 अगस्त 1905 में हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद जी का जन्म हुआ था। यानी 29 अगस्त बर्थ एनिवर्सरी है मेजर ध्यानचंद साहब की। मेजर ध्यानचंद साहब का जन्म 29 अगस्त 1905 को प्रयागराज में हुआ था, इसलिए हर साल 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस, National Sports डे मनाया जाता है और इसी दिन इन National Sports Award की घोषणा की जाती है। तो एक पॉइंट तो आपके दिमाग में बैठ गया सर, वो क्या है कि जितने भी National Sports अवार्ड्स हैं इन्हें 29 अगस्त को घोषणा किया जाता है। आगे चलकर एक सेरेमनी ऑर्गेनाइज किया जाता है, समारोह होता है। कहाँ होता है भैया वो समारोह? राष्ट्रपति भवन में, जनरली नवंबर दिसंबर जनवरी के आसपास राष्ट्रपति भवन में समारोह आयोजित होता है और इस समारोह में भारत के जो राष्ट्रपति हैं उनके द्वारा ये स्पोर्ट दिया जाता है। तो दो पॉइंट हमारे क्लियर हो गए। पहला, डिक्लेरेशन होती है जनरली 29 अगस्त को। क्यों? क्योंकि 29 अगस्त को राष्ट्रीय स्पोर्ट जो है नेशनल स्पोर्ट डे, राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। किसके बर्थ एनिवर्सरी पर? आंसर हो जाएगा हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद जी के। कब इनका जन्म हुआ था मेजर ध्यानचंद साहब का? 29 अगस्त 1905 को। कहाँ हुआ था भैया? प्रयागराज को। ये जितने भी नेशनल स्पोर्ट अवार्ड है ये देता कौन है? आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। अच्छा, किसे मिलेगा ये कैसे तय होता है? ध्यान समझिएगा, हर साल जो यूथ अफेयर्स और जो स्पोर्ट मिनिस्ट्री है, खेल मामले और जो युवा मंत्रालय है, उसके द्वारा एप्लीकेशन मांगे जाते हैं, उसके द्वारा आवेदन मांगे जाते हैं। जिन्हें भी लगता है कि उन्हें इस साल अवार्ड मिलना चाहिए वो आवेदन फॉर्म भरते हैं। उन आवेदन को एक्सेप्ट करता है मंत्रालय, खेल मंत्रालय, और एक सर्च कमेटी बनाता है, एक समिति बनाता है। वो समिति जितने भी एप्लीकेशन आए हैं, जितने भी नाम आए हैं, उन पर विचार करता है और विचार करके रिकमेंडेशन देता है खेल मंत्रालय को, और खेल मंत्रालय नेशनल स्पोर्ट अवार्ड किए दी, किसे दिए जाए उनके नाम को फाइनलाइज करता है और राष्ट्रपति के द्वारा फिर ये पूरे के पूरे पुरस्कार दिए जाते हैं। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए, तो हमारा पहला नेशनल अवार्ड है भैया जो कि हमारा हाईएस्ट जो स्पोर्ट अवार्ड आता है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। कौन सा? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। पहला पॉइंट तो आपके दिमाग में यही बैठ जाना चाहिए कि Major Dhyanchand award is the country's highest sport award. तो ध्यान रखिएगा, देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार। इसकी स्टैब्लिशमेंट कब की गई थी? आपको बहुत अच्छे ढंग से ध्यान रखना है, 1991, 1992। अच्छा, एक पॉइंट ध्यान रखिएगा, जब इसकी स्थापना हुई थी तो इसे राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कहा जाता था। ध्यान समझिएगा, जो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड है इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी, लेकिन initially this award was called Rajiv Gandhi Khel Ratna award. आगे चलकर 2021 में इस पुरस्कार का नाम राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया। तो क्या-क्या हम लोगों ने सीखा, फटाक से मुझे आंसर करिएगा। पहला कि देश का हाईएस्ट जो है स्पोर्ट अवार्ड कौन सा है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। स्थापना कब हुई थी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में इनिशियली इसे किस नाम से जाना जाता था? तो it was called Rajiv Gandhi Khel Ratna award. और राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कब कर दिया गया? आंसर हो जाएगा हमारा 2021 में। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए, अच्छा अनाउंसमेंट किसे करता है? मैंने पहले ही कहा है कि जिन्हें भी लगता है कि उन्हें अवार्ड मिलना चाहिए वो एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं। उन एप्लीकेशन फॉर्म को, अच्छा कौन एप्लीकेशन भरवाता है? खेल और युवा मामले का मंत्रालय। फिर जितने भी नाम आते हैं उन पर रिकमेंड, उन पर एक सर्च कमेटी बनाई जाती है और सर्च कमेटी फिर युवा और खेल मामले के मंत्रालय को रिकमेंड करती है। और हर साल घोषणा कौन करता है भैया? तो ministry of youth affairs and sport. और देता कौन है? राष्ट्रपति के द्वारा। कब अनाउंसमेंट की जाती है? जनरली 29 अगस्त को या 29 अगस्त के पहले भी, 29 अगस्त को भी कई बार सेरेमनी हो जाती है। ठीक है, चलिए अब इसमें दिया क्या जाता है सर, माल बताइए कितना मिलता है? आंसर हो जाएगा 25 लाख। कितना? अभी वर्तमान में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड में 25 लाख रुपए का अमाउंट दिया जाता है। इसके अलावा आपको एक मेडल भी दे दिया जाता है और प्रशस्ति पत्र। तो क्या क्या देते हैं? एक मेडल, एक प्रशस्ति पर पत्र और 25 लाख रुपए का अमाउंट। चूंकि ये अमाउंट सबसे ज्यादा है इसीलिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड को highest award in the field of sport कहा जाता है इन इंडिया। ठीक होगी इतनी बातें। अच्छा, फाइनलाइज कैसे करते हैं, किन्हें दिया जाएगा? तो ऐसे खिलाड़ियों को दिया जाता है जिन्होंने अपने स्पोर्ट करियर के लगभग लगभग पिछले 4 सालों में एक रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन किया हो, उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की हो। ध्यान रखिएगा, ऐसे खिलाड़ी को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया जाता है जिन्होंने अपने खेल करियर के पिछले 4 वर्षों में रिमार्केबल अचीवमेंट गेन किए हैं, उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है। तो कैटेगरी क्या भैया? 4 साल में उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल किया जाना चाहिए। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए पहला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, यानी उस टाइम पे राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कहा जाता था, किसे दिया गया था? ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। आंसर हो जाएगा भैया विश्वनाथन आनंदन। और विश्वनाथन आनंदन किस गेम के जादूगर कहे जाते हैं? आप सभी को पता है, शतरंज। तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिएगा, देश का सबसे बड़ा स्पोर्ट अवार्ड कौन सा है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे। इनिशियली इसे किस नाम से जाना जाता था? राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। इसमें कितना अमाउंट दिया जाता है? 25 लाख। और क्या देते हैं? एक मेडल देते हैं, एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। कौन घोषणा करता है? तो आंसर हो जाएगा जो ministry of youth affair and sport है। फिर पहला किसे दिया गया था? विश्वनाथ आनंदन को। किसके जादूगर है विश्वनाथ आनंदन? शतरंज के। ठीक है, फिर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भैया मान लिया कि विश्वनाथन आनंद जो है ये पहले व्यक्ति हैं जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड यानी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया, लेकिन वो पहली वुमेन कौन थी, पहली महिला कौन थी? आंसर हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी। ध्यान रखिएगा, कर्णम मल्लेश्वरी पहली महिला है जिन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड यानी राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था। और कर्णम मल्लेश्वरी किस स्पोर्ट से बिलोंग करती हैं? बड़ी फेमस स्पोर्ट पर्सनालिटी थी, इन अब तो रिटायर्ड हो चुकी हैं। आंसर हो जाएगा भैया भारोत्तोलन की है, वेट लिफ्टिंग की है। कब दिया गया था इन्हें? 1995 में, उन्नीस सौ पंचानवे। तो एक बार मेरे साथ फिर बोलिएगा, पहला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसे दिया? विश्वनाथ आनंद को। किस गेम के हैं? शतरंज के हैं। फिर पहली महिला कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी। कब दिया गया? उन्नीस सौ पंचानवे में। किस स्पोर्ट से बिलोंग करती हैं? वेट लिफ्टिंग से, ठीक है। <coughs> चलिए, सॉरी, जनरली ये जो स्पोर्ट अवार्ड है हर साल दिए जाते हैं, लेकिन साल 2008 जो था और जो 2014 था वो इस अवार्ड के लिए जीरो ईयर था, यानी 2008 और 2014 में किसी को भी ये जो अवार्ड है नहीं दिए गए थे। साल 2022 का जो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड है ये दिया जाता है अचंता शरत कमल, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, मद्रास चेन्नई से बिलोंग करते हैं और टेबल टेनिस के एक महान खिलाड़ी हैं। तो ध्यान रखिएगा, आपसे चूंकि लेटेस्ट का है, 2023 का अभी तक दिया नहीं गया है, तो 2022 का खेल रत्न अवार्ड किसे दिया गया? अचंता शरत कमल। किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? टीटी। टीटी का मतलब हो गया टेबल टेनिस, और कहां से है? आंसर हो जाएगा चेन्नई। पहली महिला कौन थी? कर्णम मल्लेश्वरी। किस स्पोर्ट से बिलोंग करती हैं? वेट लिफ्टिंग। कब दिया गया कर्णम मल्लेश्वरी को? 1995। पहला किसे दिया गया? विश्वनाथ आनंद जी को। ठीक होगी इतनी बातें। इस तरह इतने फैक्ट आपको कम से कम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के बारे में जानना है। चलिए अगला अवार्ड आता है हमारा, अगला अवार्ड आता है Dhyanchand life time achievement award. ध्यान रखिएगा, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड अलग है और Dhyanchand life time achievement award अलग है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड यानी जिसका पुराना नाम राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड था, उसकी स्टैब्लिशमेंट 1991-1992 में करी गई थी। लेकिन ये जो ध्यानचंद खेल रत्न लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है, इसकी स्टैब्लिशमेंट साल 2002 में करी गई थी। अब नाम से क्लियर है, लाइफ टाइम अचीवमेंट यानी स्पोर्ट जगत की उस हस्ती को ये अवार्ड दिया जाता है जिन्होंने ताउम्र स्पोर्ट के प्रमोशन में खुद को लगा दिया, खुद को समर्पित कर दिया। लाइफ टाइम अचीवमेंट की कैटेगरी में ये अवार्ड दिया जाता है। कब स्टैब्लिशमेंट करी गई थी? साल 2002 में, और इसका जो अमाउंट है वो 10 लाख है, 10 लाख रुपए। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड का कितना था? 25 लाख रुपीज, और इसका कितना है? 25 लाख। एक पदक देते हैं और प्रशस्ति पत्र देते हैं। पहला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसे दिया गया? 1991-1992 में। आंसर हो जाएगा विश्वनाथन आनंद को। लेकिन पहला ये जो अवार्ड है Dhyanchand life time achievement award, ये तीन लोगों को दिया गया था। वो तीनों के नाम आपको अच्छे से याद होने चाहिए। वो कौन थे? सबसे पहले थे साहू राज बिराजदार। क्या नाम है? साहू राज बिराजदार। ये बॉक्सिंग से बिलोंग करते हैं। एक नाम आपको ये ध्यान रखना है। एक बार फिर मेरे साथ बोलिएगा, पहला कौन है?
साहूराज बिराजदार किससे हैं? बॉक्सिंग से। दूसरा नाम ध्यान रखना है अशोक दीवान, और अशोक दीवान किससे बिलोंग करते हैं? हॉकी से। तो पहला कौन सा था, एक बार फिर बोलें जिससे क्लास में ही सारे फैक्ट्स याद हो जाएं। साहूराज बिराजदार किससे बिलोंग करते हैं? बॉक्सिंग से बिलोंग करते हैं। दूसरा कौन है? अशोक दीवान, और अशोक दीवान किससे हैं भैया? हॉकी से हैं। तीसरा नाम आपको ध्यान रखना है अपर्णा घोष, और ये बास्केटबॉल से बिलोंग करते हैं। एक बार फिर मेरे साथ बोलेगा कि पहला Dhyanchand life time achievement award कब दिया गया? आंसर कब से शुरू हुआ? तो 2002 से शुरू हुआ। पहला कितने लोग को दिया गया? तो तीन स्पोर्ट पर्सनालिटीज को, साहूराज बिराजदार मुक्केबाजी, फिर अशोक दीवान हॉकी और अपर्णा घोष बास्केटबॉल से बिलोंग करती हैं। फिर आप कहेंगे सर लेटेस्ट किसे दिया गया साल 2022 में, क्योंकि 23 अभी दिया नहीं गया। 22 में चार लोगों को दिया गया। अच्छा मुझे फटाक से आंसर करें, साल 2022 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसे दिया गया? वेरी गुड, अचंता शरत कमल। अच्छा किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? टीटी, टेबल टेनिस से। कहां से हैं? चेन्नई से हैं। चलिए फिर Dhyanchand life time achievement award चार लोगों को दिया गया। पहला नाम आता है अश्विनी अकुंजी, जो एथलेटिक्स हैं। एक बार फिर मेरे साथ बोलिए, चारों का नाम बहुत अच्छे से ध्यान होना चाहिए, साथ ही साथ उन्हें किस स्पोर्ट कैटेगरी के लिए दिया गया है ये भी ध्यान रखना है। अश्विनी अकुंजी, इन्हें एथलेटिक्स के लिए दिया गया था। अरे एक बार फिर से भाई साहब, अश्विनी अकुंजी किसके लिए? एथलेटिक्स के लिए। फिर आता है धर्मवीर सिंह हॉकी, क्या है भैया? धर्मवीर सिंह हॉकी। तीसरा नाम आता है बीसी सुरेश, किसके लिए दिया गया था? कबड्डी, बीसी सुरेश कबड्डी। और चौथा नाम आता है नीर बहादुर गुरंग। नीर बहादुर गुरंग जी को किसके लिए दिया गया था? पैरा एथलीट्स के लिए। ठीक है, तो एक बार फिर मेरे साथ बोलें, Dhyanchand life time achievement award 2022 में कितने लोगों को दिया गया था? चार। अश्विनी अकंजी एथलेटिक्स को, धर्मवीर सिंह को हॉकी के लिए, बीसी सुरेश कबड्डी और नीर बहादुर गुरंग को पैरा एथलीट्स के लिए। पहला किसे दिया गया था भैया? तीन पर्सनालिटी थी, साहूराज बिराजदार मुक्केबाज, अशोक दीवान हॉकी, अपर्णा घोष बास्केटबॉल। ठीक है, चलिए बढ़ते हम लोग। अगला अवार्ड आता है हमारा अर्जुन अवार्ड, यानी दो अवार्ड हम लोगों ने कवर कर लिया। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, इसकी शुरुआत 1991, 1992, 25 लाख के amount. Dhyanchand life time achievement award 2002 से शुरुआत और 10 लाख रुपए का अमाउंट दिया जाता है। अगला आता है भैया हमारा अर्जुन अवार्ड, और आप देखेंगे कि इसकी शुरुआत 1961 से हुई है। मुझे बताइए, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, अभी अभी मैंने बताया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की शुरुआत 1991, 1992 से हुई, अरे हाँ कि ना। फिर Dhyanchand life time achievement award की शुरुआत 2002 से हुई, जबकि अर्जुन अवार्ड की शुरुआत कब हुई? 1961। तो क्या मैं अर्जुन अवार्ड को इंडियाज ओल्डेस्ट स्पोर्ट अवार्ड कह सकता हूं? भारत का सबसे पुराना खेल पुरस्कार अर्जुन पुरस्कार। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक बार फिर मेरे साथ बोले, India's oldest sport award Arjun award, साथ ही साथ ये सेकेंड हाईएस्ट अवार्ड है in the field of sport. Sport के फील्ड में सबसे बड़ा अवार्ड मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, लेकिन दूसरा हाईएस्ट जो अवार्ड है, दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार खेल जगत का अर्जुन पुरस्कार। यानी अर्जुन पुरस्कार से रिलेटेड दो फैक्ट हो गए। पहला भाई साहब ये तो ओल्डेस्ट है, सबसे पुराना है, 1961 में स्टार्ट हुआ। दूसरा सेकेंड हाईएस्ट है, दूसरा सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है। क्यों भैया? क्योंकि जिसमें अमाउंट दिया जाता है वो है 15 लाख का अमाउंट। अरे हाँ कि ना, मैं Dhyanchand life time achievement award में 10 लाख रुपीस दिया जाता है, इसमें 15 लाख। और 15 लाख के साथ साथ आपको एक अर्जुन की, चूंकि ये अर्जुन अवार्ड है तो अर्जुन का एक ब्रॉन्ज स्टेचू दिया जाता है, एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। साथ ही साथ आप लोगों ने देखा होगा कि ऑफिशियल जो ब्लेजर होता है इंडिया का वो भी आपको दिया जाता है। ठीक है, कितना अमाउंट है? 15 लाख। स्टार्ट कब से हुआ? 1961 से। खास बात यह है कि साल 2022 में एक नहीं दो नहीं बल्कि 25 प्लेयर्स हैं, 25 खिलाड़ी हैं जिनको अर्जुन अवार्ड दिया गया। अब आप कहेंगे सर क्या इन 25 के नाम याद रखना ज़रूरी है क्या? मैं कहूँगा कि अगर याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, दो तीन बार पढ़ेंगे ना तो दिमाग में बैठ ही जाएगा। कम से कम आपको इतना ध्यान रखना है कि इन 25 खिलाड़ी किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं। इन 25 का नाम याद हो जाए तो बहुत बढ़िया है, दो तीन बार पढ़ेंगे ऑटोमेटिकली याद हो जाए। किसी ट्रिक विक के उसमें भरोसे मत बैठिएगा, दो तीन बार लिस्ट को पढ़ लेंगे काम चल जाएगा। लेकिन फिर भी अगर याद नहीं हो रहा तो कम से कम, कम से कम ये ध्यान रखना है कि जैसे सीमा पुनिया साहब है तो सीमा पुनिया जी का संबंध किस स्पोर्ट से है? एथलेटिक्स से है। फिर एल्डोज पॉल का किससे है? एथलेटिक्स से है। समझ में आ गई बात? तो प्रीलिम्स में एक पैटर्न तो ये है क्वेश्चन का कि नाम दे देगा, बोलेगा कि ये स्पोर्ट पर्सनालिटी किससे बिलोंग करती है। दूसरा आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भाई साहब इनमें से किसे अर्जुन अवार्ड 2022 का नहीं दिया गया है। तो अगर आप दो तीन बार पढ़ लेंगे तो दिमाग में ये तो बैठ जाएगा कि हाँ इनका नाम पढ़ा था, इनको दिया गया है और इनको नहीं दिया गया। क्लियर होगी इतनी बातें? तो मेरे साथ दो बार पढ़ेंगे क्लास में आप लोग को याद हो जाएगा। चलिए सबको बोलना है, केवल चुपचाप मत बैठिएगा। अगर याद करना है, मेहनत करना है, सिलेक्शन लेना है तो माथे के पसीनों को टपकाना पड़ेगा। नाम क्या लिखा हुआ है जल्दी से बोले, सीमा पुनिया। अरे क्या नाम है? सीमा पुनिया। ये एथलेटिक्स से बिलोंग करती हैं। अरे सीमा पुनिया एथलेटिक्स से बिलोंग करती हैं, ठीक है। एथलेटिक्स की कोई सीमा नहीं है, बॉर्डरलेस है। तो सीमा पुनिया एथलेटिक्स। एल्डोज पॉल भी किससे हैं? एथलेटिक्स से हैं। और अविनाश साबले भी एथलेटिक्स से हैं। तो तीन एथलेटिक्स के हैं, तो मैंने एक जगह ही सारे तीनों को रख दिया, सीमा, एल्डोज, अविनाश। अरे मेरे साथ बोलो भैया, सीमा, एल्डोज, अविनाश, सीमा, एल्डोज, अविनाश। अभी भी मजा नहीं आया, जल्दी से सीमा, एल्डोज अविनाश किससे है? एथलेटिक्स से। तीन नाम याद हो गए, बहुत बढ़िया। फिर आता है भैया लक्ष्य सेन, और ये बड़ी स्पोर्ट, फेमस स्पोर्ट पर्सनालिटी है। आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है कि लक्ष्य सेन किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? बैडमिंटन से, क्योंकि आए दिन ये सुर्खियों, सुर्खियां बटोरते हैं। तो ध्यान रखिएगा, जो बैट है ना, अगर आपको बैट से छक्का लगाना है, बैट से टेनिस खेलना है, तो आपको लक्ष्य साधना पड़ेगा, लक्ष्य में निगाहें जमा कर रखनी पड़ेगी। तो ध्यान रखिएगा, लक्ष्य सेन किससे बिलोंग करते हैं? बैडमिंटन से। प्रणय एच एस, ये भी किससे भैया? बैडमिंटन से। मैं प्रणय लेता हूं, ध्यान समझिएगा, मैं प्रणय लेता हूं, लक्ष्य को देखता रहूंगा और बैड हैबिट से दूर रहूंगा। अरे मैं प्रणय लेता हूं, शपथ लेता हूं, प्रण लेता हूं कि लक्ष्य पर दिमाग रखूंगा और बैड हैबिट से दूर रहूंगा। तो लक्ष्य सेन और प्रणय एच एस जो है ये किससे बिलोंग करते हैं? आंसर हो जाएगा बैडमिंटन। तो पांच नाम तो याद होंगे भैया, सीमा एल्डोज अविनाश, सीमा एल्डोज अविनाश, सीमा एल्डोज अविनाश। अरे एक बार तो बोलना पड़ेगा, सीमा एल्डोज अविनाश किससे हैं? एथलेटिक्स से हैं। फिर मैं प्रण लेता हूं, लक्ष्य पर निगाहें साधे रहूंगा और बैड हैबिट से दूर रहूंगा। तो प्रणय एच एस और लक्ष्य सेन बैडमिंटन से बिलोंग करती हैं। अगला आता है मानसी गिरीश चंद्र जोशी, और ये पैरा बैडमिंटन है। आप केवल इतना भी ध्यान रखेंगे, मानसी पैरा बैडमिंटन। तरुण ढिल्लो, ये भी पैरा बैडमिंटन। तो दो पैरा बैडमिंटन में आ गई, मानसी और तरुण, मानसी और तरुण दोनों किससे हैं? पैरा बैडमिंटन। जबकि यहाँ पे सीमा एल्डोज अविनाश एथलेटिक्स, प्रणय एच एस और लक्ष्य सेन बैडमिंटन। ठीक है, चलिए भैया, जेरलिंग अनिका और अमित पंघाल, तो ध्यान रखिएगा जेरलिंग अनिका ये डेफ बैडमिंटन से हैं और अमित पंघाल को बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, काफी सुर्खियों में रहती हैं। अमित पंघाल ये बॉक्सिंग से हैं, किससे हैं? अमित पंघाल बॉक्सिंग से हैं, ये फीमेल रेसलर हैं बॉक्सिंग। ठीक है, चलिए फीमेल बॉक्सर। उसके बाद निखत जरीन, आप लोगों ने कई बार इनका नाम सुना होगा, बॉक्सिंग है। भक्ति कुलकर्णी शतरंज, और आर प्रज्ञानंद बहुत फेमस पर्सनालिटी है, मैंने आप सभी को कवर भी कराया है कि जो शतरंज वर्ल्ड कप हुआ था, चेस वर्ल्ड कप 2023 बाकू, अजरबैजान की कैपिटल बाकू में, जुलाई अगस्त 2023 में, उसमें ये रनर अप रहे, उसको जीता मैग्नस कार्लसन था, लेकिन उसके रनर अप कौन रहे? आर प्रज्ञानंद, बड़े फेमस स्पोर्ट पर्सनालिटी, ध्यान रखिएगा शतरंज। चलिए दीप ग्रेस एक्का हॉकी, तो ध्यान रखिएगा दीप भैया अपना दीपक किसमें जलाकर रखा हम लोगों ने एशियन गेम्स में, हॉकी गोल्ड। चलिए सुशीला देवी ये जूडो से बिलोंग करती हैं। साक्षी कुमारी कबड्डी, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है। नैन मोनी ये लॉन बॉल को। सागर कैलाश मलखम, ध्यान रखिएगा इनका नाम ध्यान रखना है क्योंकि मध्य प्रदेश का स्टेट स्पोर्ट मलखम है, तो मलखम से रिलेटेड जो डेवलपमेंट्स आती हैं वो अच्छे से दिमाग में रखिएगा। सागर कैलाश मलखम। ऐसे ध्यान रखिएगा, सागर यानी सी और मलखम से आ गया मल। हम जितना भी जो ड्रेनेज है अपना, जो सीवेज है, वो कहाँ ड्रेन करते हैं भैया? नदियों में, नदियों से सागर में पहुंचता है, तो सागर से याद आ जाएगा मलखम। एलावेनिल ये किससे हैं भैया? शूटिंग से हैं। ओम प्रकाश निशानेबाज है और श्रीजा अकुला टेबल टेनिस, तो श्रीजा अकुला भी काफी सुर्खियों में रहती हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, table tennis. Achanta Sharath Kamal table tennis, ठीक है। चलिए फिर अगला आता है विकास ठाकुर वेट लिफ्टिंग। क्या है भैया? विकास ठाकुर वेट लिफ्टिंग। जैसे जैसे आपका विकास होगा तो आपका वेट क्या होगा, वजन क्या होगा, बढ़ेगा। विकास ठाकुर वेट लिफ्टिंग। अंशु मलिक कुश्ती, अगर एक भी आंसू गिरा मैं तुरंत कुश्ती करने पहुंच जाऊंगा। अरे एक भी आंसू गिरा, कहते हैं ना चांद तारे तोड़ लाएंगी, ये कर देंगी वो कर देंगी, तो एक आंसू गिरा तो मैं कहाँ पहुंच जाऊंगा? कुश्ती करने। तो अंशु मलिक कुश्ती। सरिता मोर, ये भी भैया कुश्ती, लेकिन कुश्ती कहाँ करूंगा? सरिता नदी में, सरिता मोर कुश्ती। अरे प्रवीण कुमार है वुशु, प्रवीण साहब अपने शू बाहर उतार के आइए। अरे प्रवीण साहब अपने शू बाहर उतार के आइए, प्रवीण कुमार वुशु। स्वप्निल संजय पाटिल तैराकी, में सपने में भी तैरता रहता हूं मैं, <clears throat> स्वप्न में, सपने में क्या करता हूँ, तैरता रहता हूँ। तो स्वप्निल संजय पाटिल तैराकी। एक बार फिर ध्यान से सारे नाम सुनिएगा। और मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप पूरे कंसंट्रेशन के साथ किसी भी फैक्ट को दो चार बार अगर बोल देते हैं तो लंबे टाइम तक याद रखता है। देखते हैं किसको किसको याद रखता है, रहता है। चलिए, स्वप्निल किससे भैया? तैराकी। प्रवीण अपने शू बाहर उतार के वुशु। सरिता मैं नदी में भी कुश्ती करूंगा। आंसू बहा तो मैं कुश्ती करूंगा, अंशु मलिक कुश्ती। जैसे जैसे हमारे, हमारा विकास होगा, वेट बढ़ेगा, तो विकास ठाकुर वेट लिफ्टिंग। फिर श्रीजा अकुला टेबल टेनिस। ओम, ओम पर क्या है भैया? निशाना बना के रखो, महादेव पर एकदम ध्यान करो, निशाना बना के रखो। ओम प्रकाश निशानेबाज। एलावेनिल शूटिंग। अरे सागर में मल, मलखम्ब। नैन मोनी, आंसर क्या हो जाएगा? Lawn ball. साक्षी कुमार, मैं साक्षी, साक्षी नहीं कहते कि मैं सूर की साक्षी लेता हूँ, कबड्डी बहुत बड़ा खे, अच्छा खेलूंगा, तो साक्षी कुमार कबड्डी। Sushila judo. Deep hockey. Are Praggnanandhaa बहुत अच्छे से ध्यान रखना शतरंज। भक्ति कुलकर्णी शतरंज। निखत जरीन पता ही आपको बॉक्सिंग। अमित पंघाल बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा बॉक्सिंग। जेरलिन अनिका बाधिर जो है deaf badminton. Tarun Dhillon para badminton. अरे मानसी गिरीश चंद्र जोशी, तो मानसी भी पैरा बैडमिंटन। प्रणय लक्ष्य बैडमिंटन। फिर सीमा एल्डोज और अविनाश एथलेटिक। कब से शुरू हुआ भैया अर्जुन अवार्ड? 1961 में। तो सबसे पुराना राष्ट्रीय खेल award, oldest national award Arjun award. कितना अमाउंट दिया जाता है? 15 लाख। तो सेकंड हाईएस्ट अवार्ड कौन सा है? अर्जुन। क्लियर हो गई इतनी बातें भाई साहब आपको? बढ़े क्या हम अब आगे की कहानी बढ़ाएं? चलिए, ये अर्जुन अवार्ड में कुछ इस तरह की अर्जुन की एक प्रतिमा दी जाती है। तो तीन अवार्ड पढ़ चुके हैं, कौन कौन सा? सबसे पहला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कब स्टार्ट हुआ? 1991 1992। अमाउंट कितना दिया जाता है? 25 लाख रुपए। सेकंड हम लोगों ने पढ़ा Dhyanchand life time achievement award, start हुआ साल 2002 में। अरे कितना माल मिलता है भैया? आंसर हो जाएगा 10 लाख रुपीस। तीसरा हम लोगों ने पढ़ा अर्जुन अवार्ड, कब स्टार्ट हुआ? सबसे पुराना है 1961 में। 2022 में कितने को दिया गया? 25 को। अरे अमाउंट कितना दिया जाता है? आंसर हो जाएगा 15 लाख रुपए। बढ़ते हैं भैया अगले अवार्ड की तरफ, और वो है द्रोणाचार्य अवार्ड। नाम से क्लियर है द्रोणाचार्य। द्रोणाचार्य कौन थे भैया? गुरु थे। तो ये जो अवार्ड है गुरुओं को दिया जाता है, खिलाड़ियों को नहीं। गुरु कहने के मतलब ये अवार्ड कोचेस को दिया जाता है, ट्रेनर्स को देते हैं। इसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई भैया? 1985 में। तो सबसे पहला अर्जुन अवार्ड 1961, दू-, दूसरा द्रोणाचार्य अवार्ड 1985, तीसरा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 1991 92, और फिर Dhyanchand life time achievement award 2002। याद रह जाएंगे इतनी बात नहीं। अगर ये द्रोणाचार्य अवार्ड है तो किसे देंगे भैया? कोचेस को देते हैं, ट्रेनर्स को देते हैं। और ऐसे एक साल में मैक्सिमम, ध्यान रखिएगा, एक साल में मैक्सिमम 5 अवार्ड दिए जा सकते हैं द्रोणाचार्य। तो कितने कोचेस को द्रोणाचार्य अवार्ड एक साल में दिया जा सकता है? मैक्सिमम 5, ये ध्यान रखिएगा। पहला, अब ध्यान समझिएगा, यहाँ पे दो कैटेगरीज आती हैं द्रोणाचार्य अवार्ड में, दो कैटेगरी है। एक कैटेगरी लाइफ टाइम अचीवमेंट को, यानी ऐसे कोचेस को दिया जाता है जिन्होंने ताउम्र प्रशिक्षण में एकदम अव्वल दर्जा हासिल किया। दूसरा रेगुलर कैटेगरी, जो लाइफ टाइम जो कैटेगरी है उसमें 15 लाख रुपए दिया जाता है, और जो रेगुलर कैटेगरी है उसमें 10 लाख रुपए दिए जाते हैं। पहला किसे दिया गया था भैया? तीन, तीन कोचेस थे, तीन गुरु थे। कौन कौन से? भालचंद्र भास्कर भगवत। तो आप केवल इतना ध्यान रखिएगा, भाल नहीं सॉरी भालाचंद्र है, ये रेसलिंग है, भालाचंद्र रेसलिंग। ओम प्रकाश ये मुक्केबाज है, और ओ एम नाम्बियार, तो इसमें केवल इतना ध्यान रखिएगा नाम्बियार एथलेटिक्स है। तो तीन लोगों को दिया गया था, भालाचंद ओम नाम्बियार। एक बार फिर से भालाचंद ओम नाम्बियार। अरे मजा नहीं आया भैया, मैंने पहले ही कहा है सफलता यूं ही नहीं मिलती है, खैरात में नहीं मिलती है, मेह-, मेहनत करना पड़ेगा, पसीना टपकाना पड़ेगा। तो मेरे साथ एक बार फिर बोलिए, पहला द्रोणाचार्य अवार्ड तीन को दिया गया, तीन का नाम हमें ध्यान रखना है, भालाचंद ओम और नाम्बियार। भालाचंद ओम नाम्बियार, भालाचंद ओम नाम्बियार, भालाचंद रेसलिंग, ओम प्रकाश भारद्वाज मुक्केबाज और ओ एम नाम्बियार एथलेटिक्स को। ठीक होगी इतनी बातें। चलिए अब साल 2022 में जो है एक हो गया लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी और एक हो गई हमारी regular category. Life time achievement category में दिया गया दिनेश जवाहर लाड को। तो आप केवल ध्यान रखिएगा दिनेश, दिनेश इनको क्रिकेट के लिए दिया गया, क्रिकेट के कोच है। अरे बिमल बोलो जुबा डैश डैश, तो बिमल फुटबॉल के लिए। और राज सिंह, राज रहने दो रेसलिंग का, तो राज सिंह को रेसलिंग के लिए दिया गया। कौन सी कैटेगरी में? लाइफ टाइम, ताउम्र इन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया है। ठीक है, तो एक बार फिर मेरे साथ बोलें, साल 2022 में Dronacharya award life time achievement की कैटेगरी में तीन को दिए गए हैं। कौन कौन से हैं? दिनेश जवाहर लाल, विमल प्रफुल्ल घोष और राज सिंह। अच्छा, एक कैटेगरी में मैक्सिमम कितने दिए जा सकते थे? पांच। ठीक है, चलिए भैया, रेगुलर में चार दिए गए हैं। मोहम्मद अली कमर बॉक्सिंग, भैया कमर टूट गई बॉक्सिंग करते करते, मोहम्मद अली कमर बॉक्सिंग। दूसरा नाम आता है सुमा सिरूर, ये पैरा शूटिंग है। तीसरा नाम आता है सुजीता मान बॉक्सिंग और जीवन जोत सिंह तेजा रेसलिंग। तो एक बार फिर मेरे साथ बोले, Mohammad Ali Qamar boxing very good, Suma Shirur para shooting बहुत बढ़िया, सुजीता मान बॉक्सिंग के लिए और जीवन जोत सिंह तेजा रेसलिंग के लिए। लाइफ टाइम कैटेगरी में तीन कौन कौन से? दिनेश विमल राज, दिनेश विमल राज, दिनेश जवाहरलाल क्रिकेट, विमल प्रफुल्ल घोष फुटबॉल और राज सिंह को रेसलिंग के लिए। ठीक है, कब से शुरुआत किया गया भैया? आंसर हो जाएगा 1985 में। अमाउंट क्या है? तो लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में 15 और रेगुलर में 10 लाख। एक साल में एक कैटेगरी में मैक्सिमम कितने दिए जा सकते हैं? पाँच को। दो कैटेगरी है, एक बार फिर देख लो, 15 लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में, रेगुलर में 10। पहला किसे दिया गया था? भालाचंद ओम और नामबियार। भालाचंद रेसलिंग, ओम जो है मुक्केबाज और नामबियार जो है एथलेटिक्स में। फिर साल 2022 में लाइफ टाइम कैटेगरी में दिनेश जवाहर लाड, फिर प्रफुल्ल कुमार घोष और राज सिंह को, जबकि रेगुलर श्रेणी में Mohammad Ali Qamar boxing, Suma Shirur para shooting, Sujit Maan boxing में और जब जीवन जोत सिंह रेसलिंग में। क्लियर होगी इतनी बातें आप सभी को? चलिए भैया, अगला आता है हमारा नेशनल स्पोर्ट प्रमोशन अवार्ड, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। नाम से क्लियर है, ये ऐसी संस्थाओं को दिया जाता है जिन्होंने स्पोर्ट के प्रमोशन में, खेल को बढ़ावा देने में एक उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है। और इसकी स्थापना कब की गई? साल 2009। कैसे याद रखेंगे? प्रोत्साहन, देखो यहाँ पे खुद लिखा है प्रोत्साहन ना, ना से आ जाएगा नौ, तो 2009 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई। द्रोणाचार्य अवार्ड की स्टैब्लिशमेंट अठारह में हुई। फिर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए अर्जुन अवार्ड की स्टैब्लिशमेंट 1961, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की स्टैब्लिशमेंट 1991, 1992। फिर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए Dhyanchand life time achievement award साल 2009 और राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन ना, ना से आ जाएगा 9, साल 2009 में स्टैब्लिशमेंट। ये उन सभी संस्थाओं को दिया जाता है जिन्होंने राष्ट्रीय स्तर पर खेल को प्रोत्साहन दिया। क्लियर होगी इतनी बातें। वर्ष 2022 में तीन संस्थानों के पुरस्कार दिया गया। ये उतने इंपॉर्टेंट तो नहीं है, बस नाम देख लीजिए। Trans Stadia enterprise private limited, Kalinga institute of industrial technology और लद्दाख स्की और स्नोबोर्ड एसोसिएशन। बस नाम देख लीजिए, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन शुरुआत कब से हुई भैया? साल 2009 से।
अगला आता है हमारा अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी और इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में। ये ट्रॉफी है, टूर्नामेंट के तहत दिए जाते हैं, ठीक है। फिर ध्यान रखिएगा ओल्डेस्ट तो हम अर्जुन अवार्ड को ही मानेंगे क्योंकि इसे नेशनल अवार्ड कैटेगरी में बाद में इंक्लूड किया गया था। 1961 को ही अर्जुन अवार्ड को ही सबसे पुराना मानते हैं। फिर ये किसे दिया जाता है? आंसर हो जाएगा इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में, जो अलग अलग विश्वविद्यालय के बीच में जो टूर्नामेंट होते हैं उस टूर्नामेंट में जो विजेता होता है उसे मौलाना आज़ाद अब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी दिया जाता है। साल 2000, अच्छा इसका भी अमाउंट कितना है? 15 लाख रुपए है। द्रोणाचार्य लाइफ टाइम कैटेगरी में भी 15 लाख रुपए है, अर्जुन अवार्ड में भी 15 लाख रुपए है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड में 25 लाख रुपए है, बाकी सब में 10 लाख रुपए है। साल 2022 में गुरु नानक देव जो यूनिवर्सिटी है अमृतसर, उसको यह पुरस्कार दिया गया। क्लियर होगी इतनी बातें? तो एक बार फिर देख लीजिए, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में, लेकिन सबसे पुराना अगर खेल पुरस्कार पूछे तो अर्जुन अवार्ड 1961। फिर ये किसे दिया जाता है? इंटर यूनिवर्सिटी जो टूर्नामेंट है, अंतर विश्वविद्यालय स्तर के जो प्रतियोगिता है उनमें दिया जाता है। साल 2022 में गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर को दिया गया। ठीक है, चलिए अब कुछ आईसीसी अवार्ड्स हैं, बस इन आईसीसी अवार्ड्स को एक बार देख लीजिएगा, इतने में ही काम चल जाएगा। Men's cricketer of the year Babar Azam Pakistan, एक बार फिर से men's cricketer of the year Babar Azam Pakistan. Women's cricketer of the year Natalie Sciver, कहाँ की है भैया? इंग्लैंड की, ध्यान रखिए Natalie Sciver. Men's one day cricketer of the year भी कौन है? बाबर आजम। और women's one day cricketer of the year भी कौन है? नेट नटाली या नेट स्काइवर, इंग्लैंड की है। फिर ये जरूर ध्यान रखिएगा कि men's T twenty cricketer of the year Bharat के सूर्य कुमार यादव, एक बार फिर मेरे साथ बोले, men's T twenty cricketer of the year Surya Kumar Yadav हैं। Women's T twenty cricketer of the year Tahlia McGrath हैं ऑस्ट्रेलिया के। Men's emerging cricketer of the year Marco Jansen South Africa. Women's emerging cricketer of the year Renuka Singh है भारत की। तो जहां पे भारत का आ जाए उसमें आपको स्पेशल अटेंशन देना है। Women's emerging cricketer of the year Renuka Singh, men's T twenty cricketer of the year Surya Kumar Yadav. Men's test cricketer of the year है बेन स्टोक्स इंग्लैंड के, और umpire of the year Richard Illingworth है इंग्लैंड के। क्लियर होगी, इतने इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन सूर्य कुमार यादव ध्यान रखिएगा कम से कम, और रेणुका सिंह ध्यान रखिएगा। Renuka Singh women's emerging cricketer of the year है और Surya Kumar Yadav men's T twenty cricketer of the year है। समझ में आ गई बात आप सभी को? बढ़े चलिए, तो हम लोगों ने आज ये जो स्पोर्ट अवार्ड वाला सेक्शन है इसे भी बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। फिर एक बार फटाक से रिवीजन करते हैं, फिर आज की क्लास को हम यही रखते हैं। अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 1956-57 में शुरू किया गया, इंटर यूनिवर्सिटी कंपटीशन में दिया जाता है। साल 2022 में अमृतसर की गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी को यह अवार्ड दिया गया। फिर उसके बाद हम लोगों ने कवर किया राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन, ना लास्ट में ना रह नौ दो हज़ार नौ, ये ऐसी संस्थाओं एनजीओ को दिया जाता है जिन्होंने क्या किया है, जिन्होंने स्पोर्ट के प्रमोशन में उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है। द्रोणाचार्य अवार्ड 2022 में लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में, जिसमें अमाउंट कितना है? 15 लाख। दिनेश विमल राज, दिनेश क्रिकेट, विमल फुटबॉल और राज है रेसलिंग के। जबकि रेगुलर श्रेणी में मोहम्मद अली कमर, कमर टूट गई boxing, Suma Shirur para shooting, Sujeet Maan boxing और जीवन जोत सिंह तेजा आंसर हो जाएगा रेसलिंग। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए उसके बाद हम लोगों ने कवर किया कि द्रोणाचार्य अवार्ड की स्टैब्लिशमेंट उन्नीस सौ पचासी में होती है। कोचेस को दिया जाता है दो कैटेगरी में और हर कैटेगरी में मैक्सिमम पांच कोचेस को ये अवार्ड दिया जा सकता है। फिर हम लोगों ने देखा 25 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड दिया गया। सीमा, एल्डोज, अविनाश तीनों एथलेटिक्स से हैं। मैं प्रण करता हूं कि लक्ष्य पे निगाहें साधे रखूंगा, बैड हैबिट से दूर रहना है। तो प्रणय, लक्ष्य सेन ये दोनों बैडमिंटन, मानसी तरुण पैरामिंटन, जेलिंग बाधिर, अमित पंघाल जरूर ध्यान रखिए बॉक्सिंग, निखत जरीन भी बॉक्सिंग है। फिर आपको कम से कम ये वाला पॉइंट जरूर ध्यान रखना है। विकास ठाकुर, तो विकास हुआ वेट बढ़ गया। अंशु, आंसू अगर निकले तो कुश्ती पे उतर आएंगे भैया। सरिता मोर भी कुश्ती, प्रवीण अपने सु बाहर उतार के आओ, प्रवीण कुमार सु। और स्वप्न में भी मैं तैरता हूं तो स्वप्निल संजय पाटिल तैराकी के। क्लियर हो कितनी बातें? इसमें इसकी स्टैब्लिशमेंट 1961, देश में सबसे पुराना खेल पुरस्कार और दूसरा सर्वोच्च खेल पुरस्कार माना जाता है। फिर ध्यानचंद पुरस्कार 2022 में किसे किसे दिया गया? अश्विनी अकुंजी एथलेटिक्स को, धर्मवीर सिंह हॉकी, बीसी सुरेश कबड्डी और निर् बहादुर गुरुंग जो है पैरा एथलेटिक्स हैं। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए उसके बाद आपको मैंने बताया कि पहला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड विश्वनाथ आनंद को और पहली महिला कौन थी? कर्णम मल्लेश्वरी को। किस साल नहीं दिए गए? 2008 और 2014 में। स्थापना कब होती है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे। और फिर मैंने बताया कि साल 2021 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया। क्लियर होगी इतनी बातें? जनरली जो अनाउंसमेंट है और दिया जो सेरेमनी है उनतीस अगस्त को दिया जाता है। कौन देता है भैया, घोषणा कौन करता है? तो ministry of youth affair and sport. इस तरह हम लोगों ने National Sports Award वाला जो टॉपिक है बहुत ही शानदार ढंग से कर लिया है। इसकी जो पीडीएफ है Aakar IAS official Telegram channel पर उपलब्ध करा दी जाएगी। अभी तक हम लोगों ने योजनाओं वाला पूरा टॉपिक कंप्लीट कर लिया, स्पोर्ट वाले टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है। जो करंट अफेयर की Playlist की लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दी जाएगी, पीडीएफ की लिंक भी नीचे दे दी जाएगी। बट जाते जाते एक बार आप सभी को बता दूं, हाइब्रिड मोड पर Aakar IAS में ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड मोड में ही prelims as well as mains के लिए क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। साथ ही साथ प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज भी 2023 के लिए शानदार ढंग से स्टार्ट हो चुकी हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग स्टार्ट करेंगे पर्सन इन न्यूज़, यानी व्यक्तित्व जो है खबर में जो है चर्चा में रहे, उन्हें कवर करना स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू एवरीवन।